हेलो दोस्तों, आज का वीडियो होने वाला है कुछ खास, क्योंकि करवा चौथ आने वाला है और महिलाओं के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ करवा चौथ पूजन की सामग्री क्या-क्या होती है, क्या-क्या आपको करवा चौथ की पूजन के लिए लाना है और साथ में आपको पूजा कैसे करनी है, ये हम वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूं, अगर आप करवा चौथ की शॉपिंग के लिए जा रही हैं और स्पेशली पूजा की शॉपिंग के लिए जा रही है तो आपको सबसे पहले तो खरीदना है करवा माता का पाना। जी हाँ, करवा माता की तस्वीर आपको सबसे पहले लेनी है, जो आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएगी। ये पाना दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं, इसमें ये जो व्हाइट कलर का बना हुआ है ये करवा माता का पाना आता है। इसी में करवा चौथ की इसे दीवार पर लगाकर पूजा की जाती है। इसके बाद आपको लेना है एक पट्टा और पट्टे पे दोस्तों आपको ले लेना है एक कपड़ा। कपड़ा व्हाइट कलर का ले सकती हैं, रेड कलर का ले सकती हैं या फिर आप वो कपड़ा लाल कलर का भी ले सकती हैं। पाटा मतलब चौकी जिस पे पूजा की जाती है, उस पे बिछाने के लिए आपको अब कपड़ा ले लेना है, पीला, व्हाइट या फिर लाल, कैसा भी आप ले सकती है। करवा चौथ है तो आज आप सफेद चीजों का इस्तेमाल ना करें, तो कोशिश करें कपड़ा आप लाल या पीले कलर का ही लें। उसके बाद दोस्तों मौसमी फल आपको कुछ एक रखने हैं, जो कि इस मौसम में जैसे कि आप बनाना रख सकती हैं, आप एप्पल रख सकती हैं और इसी के साथ आप रखें फूल। करवा चौथ में दोस्तों एक तो ये पाना लगाया जाता है, उसके अलावा भगवान श्री जो गणेश जी हैं, क्योंकि ये चौथ होती है, चतुर्थी होती है, तो गणेश जी की महिमा होती है इसके लिए। तो अगर भगवान गणेश जी की आपके घर में एक छोटी सी तस्वीर है, मूर्ति है, जो भी है वो आप रख लें और इसी के साथ आप आ, लक्ष्मी जी की भी मूर्ति रख सकती हैं। वैसे ये जो माता हैं लक्ष्मी का ही रूप होती हैं, इसलिए आपको फूलों में लाल कलर का फूल जरूर रखना है। अगर आप गुड़हल का या फिर गुलाब का फूल रख सकती है तो जरूर रखें, साथ में पीले कलर का भी एक फूल रख सकती हैं। इसी के साथ दोस्तों आपको पूजा सामग्री में एक चलनी रखनी है, इस तरह की एक थाली रखनी है और साथ में रखना है ये लोटा। इसमें दोस्तों आपको पानी भर के रखना है। अब बात करते हैं हम करवा की। तो दोस्तों करवे आपको कई जगह तो दोस्तों मिट्टी के करवे चलते हैं, कई जगह खांड यानी कि चीनी के करवे चलते हैं और कई जगह धातु के करवे चलते हैं। कई जगह एक करवा लिया जाता है पूजा के लिए, तो कई जगह दो, तो कई जगह तीन लिए जाते हैं। कुछ लोग बोलते हैं जोड़े में लेने चाहिए, कुछ लोग बोलते हैं कि तीन करवे लेने चाहिए और कई जगह एक करवा भी लिया जाता है। तो आपके वहाँ जिस तरह का करवा चलता है आपको लाना है। वैसे जनरली कॉमन दो करवे रखे जाते हैं, इसमें कोई मिट्टी का रखता है तो कोई खांड का रखता है। और इस करवे को दोस्तों भरने के लिए भी आपको हमारे यहाँ पे दाल चावल का प्रयोग किया जाता है। कई जगह इसमें जैसे कि दाल चावल की मिला के खिचड़ी जो बनाते हैं हम, वही इसमें दाल चावल के रखा जाता है, उसके बाद उसको दान किया जाता है और जिसको दान किया जाता है वो खिचड़ी बना लेते हैं।
तो इस तरह से आप खिचड़ी यानी कि दाल और चावल इसमें मिक्स करके इन करवों में भरने के लिए रख लें और इन करवों को आप भर दें। उसके बाद ये जो करवे हैं इनके मुंह पर आप रोली से धागा बांध दें, जो कि आपको इसमें दिख भी रहा है कि मोली रखी हुई है मेरी पूजा सामग्री में, तो इसमें आप मोली से धागा बांध दें। ये तो दोस्तों हुआ कुछ पूजा का सामान। साथ में अब आपको रखना है जो आप लाइना अपनी सास को देने वाले हैं, जिसमें आप रखें श्रृंगार का सामान। दो श्रृंगार के सामान आपको रखने हैं। एक तो आपको जो करवा माता की पूजा करनी है उसके लिए श्रृंगार का, का सामान आपको रखना है। इसी के साथ दोस्तों जो श्रृंगार का माता का सामान होता है वो वही होता है जो हम खुद अपना श्रृंगार करते हैं, जिसमें आप सिंदूर ले सकती हैं, इसी के साथ मेहंदी ले सकती हैं, साथ में आप आ, माता के लिए काजल ले सकती हैं। ये सारी हमें माता की श्रृंगार के लिए यूज करना होता है। दोस्तों आप छलनी भी रख सकते हो। छलनी हमारे यहाँ नहीं देखा जाता है छलनी में करवा चौथ के दिन मुंह पति का। अगर आपके वहाँ ये रिवाज है और छलनी में मुंह देखने का रिवाज है तो आप साथ में छलनी भी जरूर रखें। आपका जो लाइना है वो आप आपकी सासू माँ के लिए जरूर रख लें। उसके लिए आप पूरा श्रृंगार का सामान जो कि हम लाइने में देते हैं, इसी के साथ आप दोस्तों बिंदी, मेहंदी, सिंदूर, काजल, चूड़ा और इसी के साथ आप सासू माँ के लिए जो साड़ी देने वाले हैं वो सब भी आप एक प्लेट में अलग से साइड में रख लें। इसके अलावा दोस्तों आपको अपने लिए एक रेड कलर की चुंदरी जरूर रखनी है, क्योंकि पूजा करते समय वो लाल कलर की चुंदरी ओढ़ना शुभ माना जाता है करवा चौथ के व्रत में। इसी के साथ धूप बत्ती आप रख लें। आपने जो पानी भरा है, जिससे हम आ, कलश में जो हम पानी भरते हैं, जिससे हम आ, अर्घ देते हैं सूर्य भगवान को, कुछ जगह दोस्तों दिन में पूजा की जाती है, वहां सूर्य भगवान को अर्घ दिया जाता है कहानी सुनकर पूजा करके। तो कई जगह रात के समय दोस्तों पूजा की जाती है और रात के समय ये जो अर्घ है वो चंद्रमा यानी कि चांद को दिया जाता है। तो आपके वहां जैसे भी अर्घ दिया जाता है उसमें आप एक लोटे में पानी भर ले और उसी हिसाब से पूजा करके अर्घ के लिए जो पानी भर रही है उसमें गेहूं के कुछ एक दाने डाल दें। साथ में ही दोस्तों आपको जहां आपका दीपक रखना है माता जी के सामने, वहां भी आप गेहूं के कुछ दाने रख लें, उसके ऊपर ही दीपक रखना शुभ माना जाता है। धूप बत्ती रखना आप बिल्कुल नहीं भूलें। और इसी के साथ करवा चौथ की जो व्रत की कथा है वो भी आपको रखनी है। तो दोस्तों ये सारा सामान है जो कि करवा चौथ व्रत में काम आता है। I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए हम पूजा की विधि अगले वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आपको ये जानना है कि करवा चौथ की पूजा कैसे की जाती है तो उसके लिए मेरा नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा। अगर आपको मेरा चैनल पे आ, वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ बहुत जल्दी इसी तरह की एक और नई वीडियो के साथ। Till then bye bye.